आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा कि भैया फेक बिलिंग का काम GST में कैसे होता है, कैसे इन लोगों को GST रजिस्ट्रेशन मिलता है, कैसे ये लोग रिटर्न फाइल करते हैं और कैसे ये लोग चूना लगाते हैं। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो आपको इसलिए देखनी है कभी चूना आपको ना लग जाए। अगर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, दिल्ली में एक व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन दिया गया और उसका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस का जरा एड्रेस पढ़ो। प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस का एड्रेस दिया गया एबीसी न्यू दिल्ली। क्या दिल्ली में ऐसा कोई एड्रेस एग्जिस्ट भी करता है? तो जब इस व्यक्ति ने रजिस्ट्रेशन अप्लाई करा होगा तो डिपार्टमेंट ने इसे आंख बंद करके रजिस्ट्रेशन दे दिया और क्या कहा, और क्या कहा, जाओ जाकर कर लो फेक बिलिंग का काम, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या इस रजिस्ट्रेशन पर, क्या इस एड्रेस पर क्या GST डिपार्टमेंट को रजिस्ट्रेशन देना चाहिए था? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। क्या अगर ऐसे एड्रेस पर रजिस्ट्रेशन दिया है तो क्या इसमें ऐसा नहीं हो सकता कि डिपार्टमेंट ने डिपार्टमेंट ने कुछ ना कुछ इसके साथ सेटिंग करी हो, अदरवाइज तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक करके देता है रजिस्ट्रेशन। और चलो मान लिया ऐसे व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन दे भी दिया, ऐसे व्यक्ति को सुओ मोटो आपने जैसे मर्जी करके या ऑटोमेटिकली अप्रूवल बेस पर रजिस्ट्रेशन मिल गया। अब देखो इस व्यक्ति ने कैसे चूना लगाया होगा। इस व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन मिल गया और एड्रेस से क्लियर पता लग रहा है कि भैया ये फेक बिलिंग का ही काम करेगा। अब इसने क्या करा, इसने क्या करा, सत्रह अट्ठारह और अट्ठारह उन्नीस से सत्रह अट्ठारह और अट्ठारह उन्नीस की जो थ्री बी है फाइल ही नहीं करी, फाइल ही नहीं करी, सिर्फ एक दिन फाइल करी, वो भी पंद्रह सितंबर दो हज़ार अट्ठारह को। पंद्रह सितंबर दो हज़ार अट्ठारह को थ्री बी ओ थ्री बी को फाइल करा, वन फाइल करता रहा। इसने सिस्टम का फायदा उठाया, जीएसटीआर वन फाइल करता रहा, लोगों को बिल काट कर देता रहा, लोग आईटीसी लेते रहे और लास्ट में एक दिन आकर, लास्ट में एक दिन आकर उसने क्या करा, अपनी थ्री बी फाइल कर दी और इस थ्री बी के अंदर बोकस आईटीसी ले लिया। इस थ्री बी के अंदर सारा बोकस आईटीसी ले लिया, लेकिन डिपार्टमेंट को कोई फर्क नहीं पड़ता। डिपार्टमेंट ने तो क्या करा, इसका रजिस्ट्रेशन उठाकर बैक डेट से कैंसिल कर दिया, इसका रजिस्ट्रेशन उठाकर बैक डेट से कैंसिल कर दिया। तो भैया जब तुमने इसका रजिस्ट्रेशन बैक डेट से कैंसिल करा तो रिकवरी कौन करेगा? तुमने रिकवरी करी? मैं डिपार्टमेंट में गया पूछने कि भैया तुमने इसकी रिकवरी करी, तो आज की डेट में उसकी रिकवरी नील है। वो कहते हैं साहब जब इसका रजिस्ट्रेशन ही बैक डेट से कैंसिल हो गया तो इसकी रिकवरी क्यों करेंगे? हाँ तुम इससे रिकवरी मत करो। अब इसने जिसे फेक बिलिंग करी होगी, जिसे इसने बिलिंग करी होगी, आप उससे रिकवरी करोगे। तो यहाँ पर अब क्या हो रहा है कि जो व्यक्ति क्राइम कर रहा है, जो व्यक्ति फेक बिलिंग कर रहा है, उसे तो आप छोड़ दे रहे हो, उसे तो कह रहे हो जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, बाइज्जत भरी कर दे रहे हो। और जिस व्यक्ति को इसने बिलिंग करी है आप उसे पकड़ रहे हो। और मजे की बात बता दूं तुम्हारे को, इस व्यक्ति की, ठीक है ना, इस व्यक्ति ने एक रुपया टैक्स जमा नहीं करा और डिपार्टमेंट ने आज तक इससे एक रुपये की रिकवरी नहीं करी। मैंने पूछा भाई साहब रिकवरी क्यों नहीं करी? कह रहे साहब सत्रह अट्ठारह का जो हमारा नोटिस है ना, वो हमने इसे सितंबर में दे दिया। सत्रह अट्ठारह का नोटिस सितंबर में दे दिया और ऑर्डर इसका हमने दे दिया दिसंबर में, तो अब मार्च खत्म हो जाएगा तब हम रिकवरी करेंगे। अरे भाई सेक्शन ट्वेंटी नाइन फाइव पढ़ते हो नहीं पढ़ते? सेक्शन ट्वेंटी नाइन फाइव में क्या लिखा हुआ है कि भाई अगर किसी व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, सेक्शन ट्वेंटी नाइन थ्री, ट्वेंटी नाइन फोर, फाइव, कि भाई आप उसकी लायबिलिटी रिकवर कर सकते हो। तो जिस व्यक्ति ने इसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल करा तो उसने रिकवरी करी या नहीं करी? क्या उसे रिकवरी करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। तो यहां पर इस चीज को जरा ध्यान से देखो कि डिपार्टमेंट कितनी लापरवाही कर रहा है और डिपार्टमेंट की इस लापरवाही की वजह से ये फेक बिलिंग का धंधा चल रहा है। अगर डिपार्टमेंट सख्ती करता, इसे रजिस्ट्रेशन नहीं देता, तो शायद ये फेक बिलिंग का, शायद ये फेक बिलिंग का काम शुरू ही ना होता। मेरी बात को समझ रहे हो? अब इस व्यक्ति ने क्या करा होगा, पहले इस वाले GST नंबर पर बिलिंग कर दी लोगों को, ठीक है, बीस करोड़ की, पचास करोड़ की, और इसकी डिमांड यहां पर खड़ी हो गई। अब दूसरा नंबर ले लिया होगा इसने, फिर वो वहां से बिलिंग करेगा, फिर तीसरा नंबर ले लिया होगा, फिर वो वहां से बिलिंग करेगा। डिपार्टमेंट इसे नहीं पकड़ रहा, डिपार्टमेंट इसे पकड़ ही नहीं रहा। वो कह रहा भाई साहब इसके पास कुछ है ही नहीं, इसे कैसे पकड़े? तो भाई तुम दे दो फिर अपनी जेब से, रजिस्ट्रेशन तो तुमने भी दिया था इसे, किस बेस पे रजिस्ट्रेशन दिया तुमने इस एड्रेस पर, जरा ये तो बता दो। और जब इस व्यक्ति ने G S T R one file करी और थ्री बी फाइल ही नहीं कर रहा था, तो इसका रजिस्ट्रेशन तुमने शुरू से ही कैंसिल क्यों नहीं करा? अगर आप उस टाइम ही इसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देते तो शायद बच जाता, लेकिन तुमने नहीं करा क्योंकि तुम्हारे को कहीं ना कहीं कुछ लालच था इस तरह के एसएससी से। तो क्या सुप्रीम कोर्ट को, क्या हाई कोर्ट को, क्या फाइनेंस मिनिस्ट्री को, क्या हमारे जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर है, क्या इन तरह के लोगों पर एक्शन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? ये इस तरह का जो धंधा चल रहा है, क्या इसके खिलाफ आवाज होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। तो भैया आप ये वीडियो मैं आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूं कि अगर आपको कोई भी परचेज आप कर रहे हो और वहां पर कुछ इस तरह के एड्रेस आ जाते हैं, कुछ इस तरह का फाइलिंग पैटर्न देखने को मिलता है कि व्यक्ति G S T R one file कर रहा है, थ्री बी फाइल ही नहीं कर रहा, आप उससे कभी परचेज मत करो।
आप उससे कभी परचेज मत करो। ये रूल और नियम जो सख्त हुए हैं आज, अगर ये पहले हो जाते, ये पहले हो जाते तो इस तरह का फ्रॉड नहीं होता GST में। आप मेरी इस बात को समझे? तो भैया मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर GST में फेक बिलिंग हो रही है तो उसमें कहीं ना कहीं एक परसेंट, आधा परसेंट डिपार्टमेंट की भी जवाबदेही होनी चाहिए कि भाई ये आप इस तरह का काम कैसे कर रहे हो। और आप लोगों को ये अवेयरनेस होनी चाहिए कि जब भी किसी से गुड्स लें, सर्विस लें, एक तो उसका पोर्टल पर जाकर एक तो उसका एड्रेस चेक करें, अगर पॉसिबल है तो उसके यहाँ पर विजिट करें, ठीक है, और नहीं तो इसकी GST का फाइलिंग पैटर्न जरूर देखें, जिससे कि आपको पता लग जाए कि भैया ये किस तरह का व्यक्ति है। तो आशा करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो समझ आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, जिससे कि पता लग जाए कि भैया ये जो फेक बिलिंग की चीज़ें हैं इसके अंदर कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट की भी कुछ हिस्सेदारी हो सकती है। तो भैया मेरी रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के GST डिपार्टमेंट से, फाइनेंस मिनिस्ट्री से, चीफ मिनिस्टर साहब से कि भाई साहब इस तरह के केसेस में जो भी कोई इसमें कल्प्रिट हो आप उन्हें पकड़िए और बिल्कुल ऐसी सजा दीजिए जिससे कि ऐसा ये दोबारा ना करे। अब हो सकता है जिस व्यक्ति के पैन नंबर पर यह GST नंबर लिया गया हो वो व्यक्ति ना मिला हो, लेकिन इसका कोई किंग तो होगा जहां से ये डील हो रहा होगा, आप उसे पकड़ नहीं रहे हो। अगर आप उसे नहीं पकड़ोगे तो ये और ज़्यादा फ्रॉड करता रहेगा। चलिए इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you for watching.